नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कंटोला की सब्जी। अब ये जो कंटोला होता है ना, इसे खाने के अनेक फ़ायदे हैं, पर ये तो किसी को पसंद आते नहीं हैं। इसे काफ़ी लोग कंकोड़ा भी कहते हैं। ये रसे वाली सब्जी आप एक बार बना के देखिए, चावल रोटी दोनों के साथ बहुत बढ़िया लगती है और बनाने में भी आसान है। घर पर इसे सभी खाना पसंद करेंगे, एक बार ऐसे बना के देखिए। 200 ग्राम कंटोला लेने हैं, पानी से अच्छे से इसे वॉश करके ऊपर नीचे से थोड़ा सा काट कर इसे गोल गोल टुकड़ों में आपको काट लेना है। उसके बाद गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है, एक चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए, दो बारीक कटे हुए प्याज और तीन बारीक कटी हरी मिर्ची, आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और इन सभी चीज़ों को आपको भूनना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि प्याज को ज़्यादा लाल होने तक ना भूनें, बस इसका कच्चापन दूर हो जाए, एक से दो मिनट तक भूनें, फिर दो कटे हुए टमाटर डाल दें। अब इसे भी लगातार चलाते हुए आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए भूनना है, ताकि जो टमाटर है वो एकदम सॉफ्ट हो जाए, यानी कि नरम हो जाए। यहाँ पर देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आपके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मसालों को प्याज टमाटर के अंदर एक से दो मिनट तक भून ले। अब आती है इसके अंदर पानी डालने की बारी। तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक गिलास भरकर पानी। अब आपको रस्से वाली सब्जी चावल के साथ खानी है तो थोड़ा पानी आप ज़्यादा डाल सकते हैं, और अगर आपको थोड़ी सी गाढ़ी पसंद है तो बस एक गिलास पानी डालना और ये कटे हुए कंटोला के टुकड़े इसे ढककर धीमी आंच पर छः से सात मिनट के लिए पकाना। और हाँ, बीच बीच में चेक करते रहना, इसे धीमी आंच पर ही पकाना है। लगभग चार मिनट हो गए तो मैंने ढक्कन को हटाकर एक बार मिला लिया है और इसे ढककर फिर से पकने देंगे। ध्यान रखना ऐसे नहीं ढककर आप छोड़ दें, बीच बीच में चेक करते रहना ढक्कन को हटाकर। लगभग यहाँ पर छः से सात मिनट हो चुके हैं और ये कंटोला के रसे वाली सब्जी बनकर तैयार है। अब ये सब्जी आप रोटी के साथ लें, नमक वाले पराठे के साथ लें या चावल के साथ लें, बहुत स्वाद वाली है, हेल्दी भी है और मज़ेदार भी है। मतलब इसकी जितनी तारीफ़ करो ना उतनी कम है। सब्जी मंडी में कंटोला तो मिल रहे हैं, बनाना तो ये रस्से वाली सब्जी बनता है। तो एक बार बनाइए, बार बार तो आप अपने आप ही बनाएंगे। ये बहुत स्वाद वाली है, ट्राई करना। रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। Thank you for watching.